सभी इस वीडियो को सब्सक्रेब करें और से यहर परें सम्रुद्धि का चक्र डाला क्या कैसे हो सुखी अरे कहा जा रहे हो कुछ ने के जारा हूँ सफलता का चक्र डाला क्या क्या हुआ क्या हुआ कुछ ने कुछ ने हाह नम कि अ तुझा कल्टार का चक्र डाला क्या क्या हुआ अरे कुछ आवाजे आई आवाजे अरे वो समरुद्धी सबलता और वो कल्टार वाली अच्छा वो आवाज अरे ये तो तरक्य की आवाज है तरक्य हाँ बताता हूँ भाईया इन्हे भी बहुत कल्टार के आवाजे आ रही है देखो कल्टार की इस्तमाल से आपका भी बाग आम के अधिक उत्पादन से खिल उठेगा ये देखिए कल्टार के फाइदे अगर आपके बाग में आम की उपज हर साल नहीं आती है या अगर आपके बाग में आम की एक समान उपज नहीं आती तो कल्टार के प्रयोग से आपके बाग की सही और बहतर उपज आपको मिलेगी कल्टार के इस्तमाल के चार मुख्य फाइदे है 1. फूलों का समय से जल्दी आना 2. फूलों की मातरा में बढ़ोत्री 3. एक समान फूल आने की वज़े से बहतर आम की पैदावार 4. मारकेट में आम की पैदावार जल्दी उपलब्द होना और ज्यादा मुनाफ़ा पाना कल्टार प्रयोग की सुझावित विधी कल्टार का प्रयोग व्रुक्ष की चाया के आधार पर यानी दोपहर 12 बजी की धूप में करे रुक्षकी चाया के आधार पर थालों का निर्धारन करें थाले 5-6 इंच गहरा एवं 3-4 इंच चोड़ा 10-12 लिटर पानी के साथ मिश्रन करके समान मात्रा में कल्टार के घोल का बिखराव करें एवं मिट्टी से ढग दें यदी वर्षा ना हो तो कल्टार प्रयोग के 5-7 दिन बाद हलकी सिंचाई करें कल्टार की सही मात्रा 4 मिली लिटर कल्टार प्रती 1 मिटर व्यास के लिए इस्तमाल करें उधारन यदी पेड की चाया का व्यास 4 मिटर है तो 16 मिली लिटर कल्टार का प्रयोग करें इस प्रकार से व्यास जितना ज़्यादा उतनी ज़्यादा कल्टार की मात्रा का प्रयोग हाँ, पर एक बात का खयाल हमेशा रहे कल्टार खरीदते समय सूर्य की रोशनी में ही सिंजेंटा के लोगों की जांच करे अब आप किसी आवाज का इंतजार मत कीजिए अपने तरक्की की आवाज खूज बनिये, सिर्फ कल्टार अपना ही है